ॐ उपह्वरे गिरीणां संगमे च नदीनां धिया विप्रो अजायत। प्रिय शिक्षार्थिनः नमो नमः। राष्ट्रीय मुक्तविद्यालयी शिक्षा संस्थानं नोएडा उत्तरप्रदेशः इत्यस्य सभागारमध्ये भवतां समेषां स्वागतमस्ति। अत्र उच्चतरमाध्यमिककक्षायाः पाठ्यक्रमे संस्कृतसाहित्ये शिवराजविजयस्य यवनदुराचारं वयं पठामः। तत्र एकादशे पाठे वयं चतुर्थं भागं सम्प्रति पठामः। चतुर्थे भागे तत्र मूलपाठः वर्तते। ततो दिल्लीश्वरं पृथ्वीराजं कान्यकुब्जेश्वरं जयचन्द्रं च पारस्परिकविरोधज्वरग्रस्तं विस्मृतराजनीतिं भारतवर्षदुर्भाग्ययमाणम् आकलय्य अनायासेन उभौ अपि विशस्य वाराणसीपर्यन्तम् अखण्डमण्डलम् अकण्टकम् अकीटकिट्टं महारत्नम् इव महाराज्यम् अङ्गीचकार। तेन वाराणस्याम् अपि बहवः अस्थिगिरयः प्रचिताः। रिङ्गत्तरङ्गभङ्गाः गङ्गापि शोणितशोणा शोणीकृता। परसहस्राणि च देवमन्दिराणि भूमिसात् कृतानि। अर्थात ततः इसके अनंतर जब महामद नामक यवन इस देश पर आक्रमण करता है, बारह बार इस देश को लूट कर ले जाता है, उसके अनंतर गौरी प्रदेशस्थ एक यवन पुनः उसी महामद के देश को लूट कर वहाँ की प्रजा को पशुओं के समान मार करके उन लोगों के रुधिर से अर्थात रक्त से संपूर्ण भूमि भाग में पृथ्वी को गीला कर और उस मिट्टी से अनेक भवनों का निर्माण कर। यह कवि की वाणी है, यह कवि का स्वभाव है कि जब वह वर्णन करता है तो अनायास ही उसके अलंकरण, उसकी उपमाएँ स्वभाव सिद्ध होती है, प्रकृति प्रदत्त होती है। उसी का यहाँ कवि ने प्रयोग किया है। तो इन सभी के अनंतर जब वह महामद के कुल को पूर्णतया विनष्ट कर देता है, उसके पश्चात भारतवर्ष के प्रति वह प्रस्थान करता है और उसी प्रसंग को यहाँ वर्णित किया गया है। वह कहता है कि तथा इसके अनंतरम दिल्लीश्वरम, दिल्ली के ईश्वर, उस समय पृथ्वीराजम, पृथ्वीराज थे, पृथ्वीराज चौहान उस समय दिल्ली के राजा थे, अधिपति थे।
कान्यकुब्जेश्वरम और कान्यकुब्ज के ईश्वर यानी राजा जयचंद्रम च, जयचंद्र नामक उनके ही भाई थे। इनमें पारस्परिक विरोध ज्वरग्रस्तम, इनमें परस्पर विरोध की वजह से जिन्होंने विस्मृत राजनीति अर्थात जिन्होंने राजनीति राजा के जो नए मार्ग निर्धारित किए हैं, आचार्य चाणक्य ने अर्थशास्त्र में अनेकधा राजनीति के अनेक स्वरूपों का वहाँ वर्णन किया है। उसी राजनीति को यहाँ रेखांकित किया जा रहा है कि ये दोनों ही राजा पृथ्वीराज और कान्यकुब्जेश्वर जयचंद्र आपस में परस्पर इनका इतना विरोध था जिसकी वजह से ये राजनीति को भूल करके भारतवर्षम दुर्भाग्यमाणम, जो कि भारतवर्ष का दुर्भाग्य था, भारतवर्ष के दुर्भाग्य को रेखांकित कर रहे हैं। परस्पर हम देखते हैं कि भारत के परिप्रेक्ष्य में, इस संपूर्ण धराधाम के परिप्रेक्ष्य में यह यह नीति मार्ग रहा है। इसके लिए हमें महाभारत का प्रसंग याद आता है, जहाँ पर युधिष्ठिर कहते हैं, वयम पंच वयम पंच वयम पंच शतम च ते अन्यैः सह विवादेतु वयम पंचोत्तर शतम। अर्थात हम पाँच हैं और हम पांडव पाँच हैं और कौरव सौ है, हम में विभेद है, लेकिन वह तभी तक विभेद है जब तक कि हम परस्पर एक दूसरे से लड़ रहे हैं। अन्य सह विवादे, जब अन्यों के साथ हमारा विवाद होगा, अन्यों के साथ युद्ध होगा, तो हम मिलकर के 105 की संख्या हो जाते हैं। दुर्भाग्य से इस नीति को, इस मार्ग को दिल्ली के ईश्वर, दिल्ली के स्वामी, दिल्ली के राजा पृथ्वीराज भूल चुके थे और उसी प्रकार कान्यकुब्ज के ईश्वर, कान्यकुब्ज के राजा जयचंद्र भी उस नीति मार्ग को भूल चुके थे, जिसकी वजह से भारत का यह दुर्भाग्य उदित हुआ। और इसे आकलय्य, इसे जान करके जब वह शहाबुद्दीन गौरी इस भारत के दुर्भाग्य को जान चुका था, तो अनायासेन एव, अनायास बिना किसी प्रयत्न विशेष के, अनायास का अर्थ होता है प्रयत्न विशेष के व्यतिरिक्त, बिना किसी प्रयत्न के ही उभौ अपि विशस्य, दोनों को ही मार करके, दोनों को ही हरा करके वाराणसी पर्यंतम, वाराणसी तक, जो वर्तमान अफगानिस्तान है वहाँ से लेकर के वाराणसी पर्यंत समस्त भूभाग को अखंड मंडलम, इस समस्त मंडल विशेष को, प्रदेश विशेष को अकंटकम, कंटक रहित, कांटे रहित, कांटे से अभिप्राय यहाँ पर किसी वृक्ष पर लगे हुए कांटे से नहीं है, कांटे का अर्थ है, अभिप्राय है कि कोई भी उनके विरोध करने वाला शेष नहीं रहा, इस अर्थ में है। अकीट किट्टम, कीट का अर्थ हम सभी जानते हैं, कीट का अर्थ है कीड़ा और किट्ट का अर्थ है मल, यानी जो कीट अपना मल त्यागता है उससे अभिप्राय है। तो कहा अकीट किट्टम, बिना कीड़े के मल के महारत्नमिव, जैसे महारत्न हम देखते हैं कि रत्नों को कई बार कीड़े जो है काट करके उसके जो सौंदर्य है, उसका जो स्वरूप है, उसको सर्वथा विनष्ट कर देते हैं। जैसे हम कहते हैं कि एकोपि पंकः समूलम नाशयति, तो एकमात्र पंख यानी एकमात्र जो चंद्रमा के ऊपर दाग लगा है वह उसके सौंदर्य को सर्वथा निराकृत कर देता है, तिरस्कृत कर देता है। उसी प्रकार जब यह महारत्न है उस पर अगर थोड़ा सा भी कीट के द्वारा दीमक इत्यादि के स्वरूप में हम समझ सकते हैं, अगर इस प्रकार का होता है तो वह संपूर्ण उसकी शोभा को, रत्न की शोभा को नष्ट कर देता है। इसीलिए यहाँ कहा कि वह राज्य कैसे बनाया उसने, अखंड मंडल और अकंटकम और अकीट किट्टम, अर्थात लेश मात्र भी उस महारत्न पर किसी भी प्रकार का कोई भी मल नहीं था, कोई भी रेखा व्यतिरिक्त नहीं थी। इस प्रकार के महाराज्यम अंगीचकार, इस प्रकार का महान राज्य उसने अंगीचकार स्वीकार किया, बनाया। तेन वाराणस्याम अपि बहवः अस्थिग्रयः प्रचिता, और इसी दौरान, इसी कालक्रम के मध्य में जब वह युद्ध के द्वारा इन संपूर्ण भूभाग को जीतने के प्रयास में रत था, उस समय वाराणसी में भी उसने बहुत सारे अस्थिग्रह, हड्डियों के पहाड़ रच दिए। यह भी कवि की कल्पना प्रसूतता है कि वह अस्थियों के पहाड़ों की कल्पना कर रहा है। अर्थात वह कवि कहना चाहता है कि उसने इस युद्ध के दौरान, अपने राज्य के निर्माण के दौरान इतने लोगों को मार डाला, इतने लोगों का वध किया, इतने लोगों की हत्या की कि उनके अगर अस्थियों को एकत्र भी किया जाए तो वह पहाड़ सदृश, पर्वत सदृश बन जाए। आगे कहते हैं रिंग तरंग भंगा गंगा पी शोणित शोणा शोणीकृता। रिंग यानी प्रवाहमान, चलती हुई, चंचल, और तरंग का अर्थ है उनमें उठने वाली लहरें। तो चंचल लहरों की भंगिमा वाली गंगा को भी, जो स्वभाव सिद्ध प्रवाहमान है गंगा, जो अपनी लहरों के कारण, जो अपनी स्वभाव सिद्ध चंचलता के कारण प्रसिद्ध है, उस गंगा को भी शोणित शोणा शोणीकृता, शोणित अर्थात रक्त से, शोण अर्थात लाल, उस संपूर्ण गंगा के स्वच्छ धवल जल को उसने शोणित से, वहाँ के निवासियों के शोणित से लाल कर दिया। और शोणीकृता अर्थात जो यह तुलना की गई है, बिहार प्रदेश में एक नद है सोन नद, जिनका हम नाम जानते हैं बाणभट्ट, महाकवि बाणभट्ट, उनके पूर्वज इसी सोन नदी के किनारे, जो उस समय शोण नदी थी, वर्तमान में वो सोन या सोनभद्र के नाम से जानी जाती है। वहाँ का स्वभाव यह है कि वहाँ लाल मिट्टी है और लाल मिट्टी के कारण उस नदी का जो जल है वो लाल हमें दिखाई देता है, इसलिए उस नदी का नाम शोण रखा गया। तो कहा कि उस शोण नदी के समान ही पूरी गंगा को, पूरी धवल गंगा को, निर्मल गंगा को वहाँ के निवासियों के रक्त से लाल कर दिया। परसहस्राणि च देव मंदिराणि भूमिसात्कृतानि, और परसहस्राणि हजारों मंदिरों को, देव मंदिरों को भूमिसात्कृतानि, भूमि में, मिट्टी में मिला दिया। तो इस संपूर्ण खंड में हम देख रहे हैं कि जैसे ही वह भारत पर आक्रमण करता है तो किस प्रकार से इस संपूर्ण भारतवर्ष को सर्वथा विनष्ट करने में लगा रहता है और अपने राज्य निर्माण में वह यह भी नहीं देखता कि वहाँ की प्रजा को वह कितना अधिक त्रस्त कर रहा है, कितना अधिक परेशान कर रहा है, जिसका प्रतिफल होता है कि वहाँ की संपूर्ण प्रजाओं के रक्त से, रुधिर से वहाँ पे प्रवाहित जो गंगा नदी है, जो भागीरथी है, जो धवल प्रवाहमान है, वह भी रक्त के सदृश, रुधिर के सदृश लाल हो जाती है। आइए कुछ विशेष शब्दों को हम जानते हैं, समझते हैं। इनमें पहला शब्द आया था विस्मृत राजनीतिम। विस्मृता राजनीति ही ये न स विस्मृत राजनीति ही तम विस्मृत राजनीतिम। यहाँ पर बहुब्रीहि समास हुआ है। जहाँ पर भी हमें यस्य, येन, यह, येषाम इस प्रकार के सर्वनाम पद मिलते हैं, जिन सर्वनाम पदों के योग से यह समास होता है, वहाँ पर हमें प्रायशः बहुब्रीहि समास मिलता है। विशस्य शब्द आया था वि उपसर्ग पूर्वक शस हिंसायाम, शस धातु हिंसा के अर्थ में है और उससे ल्यप प्रत्यय करने पर विशस्य शब्द बनता है, अर्थात मार करके, हत्या करके, इस अर्थ में। रिंग तरंग भंगा, तरंगाणाम भंगाः तरंग भंगाः, भंगा यानी उनकी आकृतियाँ, लहरों की आकृतियों से अभिप्राय है। यह षष्ठी तत्पुरुष हुआ है तरंगाणाम भंगा। रिंगंतः अर्थात चलंतः तरंग भंगाः यस्याः सा रिंग तरंग भंगाः, पुनः यहाँ पर बहुव्रीहि हुआ है। जहाँ एक से अधिक समास होते हैं वहाँ पूर्व समास को गर्भ समास माना जाता है और अनंतर पश्चात वाले, जैसे यहाँ पे तत्पुरुष गर्भ बहुव्रीहि, इस प्रकार से हम समास का द्योतन करेंगे, समास को समझेंगे। इसमें हमने देखा कि पद के अंतर में यानी पद के मध्य भाग में अन्य समास हुए हैं और पदांत में बहुव्रीहि हुआ है। तो जो पद के मध्य में समास होते हैं उनको गर्भ समास मानकर षष्ठी तत्पुरुष गर्भ बहुव्रीहि समास, इस प्रकार से उनको समझाया जाता है, समझना होता है। अन्य शब्द है पारस्परिक विरोध ज्वरग्रस्तम, परस्परम भवः पारस्परिकः। यहाँ पे ठक प्रत्यय से, परस्पर शब्द से ठक प्रत्यय हुआ है। ठक प्रत्यय का स्वरूप यह है कि यह आदि अच को वृद्धि होती है और अंत में ठ के स्थान पर ठस्सेकः इस सूत्र से ठ के स्थान पर एक आदेश होता है। इस प्रकार परस्पर शब्द से पारस्परिकः यह शब्द सिद्ध होता है। पारस्परिकः विरोधः, पारस्परिक विरोधः।
कर्मधारय भी तत्पुरुष का ही अभिन्न अंग है। कर्मधारय में समानाधिकरण होता है, यानी दोनों में समान विभक्तियाँ होती है। जहाँ समान विभक्ति होगी उसे समान अधिकरण कहेंगे, और जहाँ विभक्तियों में व्यत्यय दिखाई देता है, यानी अलग-अलग विभक्तियाँ होती है, उसको व्यधिकरण कहते हैं। और कर्मधारय समास हमेशा हम देखते हैं कि उपमान उपमेय में होता है अथवा विशेषण विशेष्य के बीच में होता है। तो हम देख रहे हैं यहाँ पर यह विशेषण और विशेष्य के रूप में हो रहा है। पारस्परिक विरोध एव ज्वरः, पारस्परिक विरोध ज्वरः, पुनः यहाँ पर कर्मधारय हुआ है। तेन ग्रस्तः पारस्परिक विरोध ज्वरग्रस्तः तम पारस्परिक विरोध ज्वरग्रस्तम, इस प्रकार अंत में तृतीया तत्पुरुष समास हुआ है। दिल्लीश्वरम, दिल्ल्याः ईश्वरः दिल्लीश्वरः तम दिल्लीश्वरम, अंत में षष्ठी तत्पुरुष समास हुआ है। अन्य शब्द है भारतवर्ष दुर्भाग्यायमाणम, भारतवर्षस्य दुर्भाग्यम भारतवर्ष दुर्भाग्यम, षष्ठी तत्पुरुषः। भारतवर्ष दुर्भाग्यम इव आचरति, भारतवर्ष दुर्भाग्यायमाणम, इव आचरति इस अर्थ में प्रत्यय हुआ है। अकीटकिट्टम, कीटानाम किट्टम मलम कीटकिट्टम, षष्ठी तत्पुरुषः। न विद्यते कीटकिट्टम यस्मिन् तत् अकीटकिट्टम, अर्थात नहीं है विद्यमान कीड़ों का मल जिस पर वह अकीटकिट्ट, यह शब्द होता है। अस्थिगिरयः, अस्नाम गिरयः अस्थिगिरयः, यहाँ पर षष्ठी तत्पुरुष समास हुआ है। शोणित शोणा, शोणितेन रुधिरेण शोणा रक्तवर्णा शोणित शोणा तृतीया तत्पुरुषः। पुनः शोणीकृता, अशोणः शोणः कृता शोणीकृता, अशोणः शोण नदी के लिए यह कहा गया। हम देख रहे हैं सर्वत्र जो अलंकारों का प्रयोग कवि ने किया है अत्यंत सुंदर और मनोहर प्रतीत होता है। वर्णन के अनुसार ही अलंकारों का प्रयोग है। हम प्रायशः यहाँ पर कवि की कृति में सर्वत्र दृष्टिगोचर होता है। हमें अनुप्रास की छटा अत्यंत सुंदर और मनोहर प्रतीत होती है और पद पद पर हमें देखने को उत्प्रेक्षा है, यमक है, रूपक है। उत्प्रेक्षा और रूपक का अत्यधिक प्रयोग हमें देखने को मिल रहा है पूर्ण हम जितना अभी तक पढ़ रहे हैं इन सभी में। और कदाचित हमें यमक और श्लेष भी यत्र कुत्र हमें दृष्टिगोचर होते हैं। जैसे यहाँ पर शोणित शोणा शोणीकृता, यहाँ पर हमें यमक का भी प्रयोग दिख रहा है। यमक का अर्थ होता है जहाँ समान शब्द प्रयोग हो रहे हैं और दोनों के ही अर्थ में वैभिन्य दृष्टिगोचर होता है। इसका उदाहरण आपने सभी ने देखा ही है। नवपलाश पलाश वनम पुरः स्फुट पराग परागत पंकजम मृदुलतांत लतांतमलोकयन ससुरभिम सुरभिम सुमनोहरै। इस प्रकार से यमक अलंकार होता है। आगे चलते हैं, तत्र अग्रे मूलपाठः वर्तते।
स एव प्राधान्येन भारते यावन राज्यांकुरारोपकोऽभूत्। तस्यैव च कश्चित् कृतदासः कुतुबुद्दीन नामा प्रथम भारत सम्राट संजातः। तम आरभ्य अद्यावधि राक्षसा एव राज्यम् अकार्षुः, दानवा एव च दीनान् अदीदलन्। अभूत् केवलम् अकबर शाह नामा यद्यपि गूढशत्रुर्भारतवर्षस्य तथापि शांतिप्रियो विद्वत्प्रियश्च। स एव प्राधान्येन, वही शहाबुद्दीन ही प्रधान रूप से भारते, भारतवर्ष में यवन राज्य के अंकुर के आरोपक माने गए हैं। तस्यैव च उसी शहाबुद्दीन का ही कश्चित कृतदासः कोई खरीदा हुआ, कृत यानी खरीदा हुआ दास कुतुबुद्दीन नामा, कुतुबुद्दीन नामक प्रथम भारत का सम्राट, यवन सम्राट के रूप में, क्योंकि सम्राट तो भारत में पूर्व में भी हुए हैं, परंतु जो यवन सम्राट के रूप में यहाँ शासक के रूप में रहा है वह कुतुबुद्दीन है। तो कुतुबुद्दीन नामक प्रथम यवन सम्राट भारत में हुए। तम आरभ्य अद्यावधि, तब से लेकर अद्यावधि आज तक, अद्य अवधि आज तक, इस अर्थ में प्रयोग होता है। राक्षसा एव राज्यम अकार्षुः, राक्षसों ने ही राज्य किया है। दानवा एव च दीनान अदीदलन, दानवों ने ही दीन यानी दुखियों को अदीदलन दुखित किया है, पीड़ित किया है। यहाँ सर्वत्र हम देख रहे हैं अनुप्रास की सुंदर छटा। अभूत केवलम अकबर शाह नामा, केवल अकबर शाह नामक हुआ है एक राजा। यद्यपि गूढ़ शत्रुर् भारतवर्षस्य, यद्यपि वह गूढ़ यानी प्रच्छन्न रूप से भारत का शत्रु रहा है, तथापि शांति प्रिय विद्वत प्रियश्च, तथापि वह शांति प्रिय और विद्वत प्रिय रहा है। इसके कुछ विशेष शब्दों को हम देखते हैं। यावन राज्यांकुरारोपकः, यवनानाम इदं यावनम, यावनं च इदं राज्यं यावन राज्यम, सर्वत्र कर्मधारय। तस्य अंकुरः यावन राज्यांकुरः षष्ठी तत्पुरुषः, तस्य आरोपकः संस्थापकः यावन राज्यांकुरारोपकः षष्ठी तत्पुरुषः वर्तते। प्रथम भारत सम्राट, भारतस्य सम्राट भारत सम्राट षष्ठी तत्पुरुषः समासः। प्रथम भारत सम्राट पुनः कर्मधारयः। अन्ते संजातः सम उपसर्गपूर्वकात् जनि प्रादुर्भावे धातोः क्ता प्रत्यये कृते संजातः। अकार्षुः क्री धातोः लुङ् लकारे बहुवचने अकार्षीत् अकार्ष्टाम अकार्षुः एवं प्रकारेण। अदीदलन दलविदारणे धातोः णिच् प्रत्ययः तदनु लुङ्गि लकारे बहुवचने अदीदलन। गूढ़शत्रुः गूढ़श्चासौ शत्रुश्च गूढ़ शत्रु कर्मधारय। शांति प्रिय शांति प्रिया यस्मै स शांति प्रिय बहुब्रीहि। शांति है प्रिय जिसको। विद्वत प्रियश्च विद्वांसः प्रिया यस्य स विद्वत प्रिय। विद्वान है प्रिय जिसको वह विद्वत प्रिय कहलाते हैं। इस प्रकार से इस भाग में हमने देखा कि किस प्रकार से भारत में यवन राज्य के अंकुर आरोपित किए गए और यवन राज्य प्रारंभ हुआ है। अब शेष कथा हम अगले भाग में समझेंगे। धन्यवाद।